कहते हैं चोर चोरी से जाए पर हेरा फेरी से न जाए, तो चीन तो डाकू है, उसके क्या कहने। हर चीज में अब चीन की नई नई साजिशें निकल कर आ रही हैं। यहाँ तक कि अब तो सबसे बड़ा घोटाला और सबसे बड़ा झोल निकल कर आ रहा है चीन के फॉरेन रिजर्व में। चीन के विदेशी मुद्रा भंडार में चीन ने किया है बड़ा घपला। जहां दुनिया महामारी में अर्थव्यवस्था को डूबते हुए देख रही है, तो वहीं चीन बढ़ते हुए देख रहा है। आखिर ऐसा झोल कैसे हो सकता है? जो तथ्य निकल कर आए हैं वह चीन के घपलेबाजी को दिखला रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ भारत के राफेल ने आते ही चीन में मचा दिया है तहलका। बौखलाया चीन अब रास्ते ढूंढ रहा है। आखिर राफेल ने ऐसा क्या कर दिया है? आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। China के विदेशी मुद्रा भंडार में अब एक नए झोल का पता चला है। वैसे तो दुनिया में सबसे ज्यादा फॉरेन रिजर्व रखने वाला देश है China, जो कि तीन ट्रिलियन डॉलर से ज्यादा है और हर हफ्ते इसमें बढ़ोतरी भी बहुत अच्छे तरीके से होती है। गोल्ड रिजर्व में जो घपला चीन ने करा था, वही घपला अब इस एक्सचेंज में, अब इस फॉरेन रिजर्व में भी देखने को मिल रहा है। क्या चीन के ये थ्री, ये तीन ट्रिलियन सिर्फ देखने के लिए हैं, सिर्फ आंकड़े हैं, सच्चाई कुछ और है? चीन के अनुसार उसका विदेशी मुद्रा भंडार है तीन दशमलव एक ट्रिलियन डॉलर का। इस महामारी के वक्त में उसके फॉरेन रिजर्व में रत्ती भर का भी फर्क नहीं पड़ा है, उल्टे उसमें रिकॉर्ड तोड़ बढ़ोतरी हुई है। अब सवाल यह उठता है कि एक तरफ भारत व्यापार में झटके दे रहा है, अमेरिका व्यापार में झटके दे रहा है, पेट्रोल और तेल की खरीदारी चीन बड़ी मात्रा में कर रहा है, तो अपने ट्रांसपोर्ट में भी काफी खर्चे कर रहा है, फिर भी ये विदेशी मुद्रा भंडार घट क्यों नहीं रहा है? एक्सपर्ट का मानना यह है कि पूरी दुनिया को धमकाने और डराने के हिसाब से आंकड़ों के साथ खेल कर रहा है चीन। वैसे आपको बता दें, विदेशी मुद्रा भंडार का इस्तेमाल दुनिया के देश ज्यादातर हथियारों को खरीदने के लिए या आपातकाल के लिए करते हैं।
यही वजह है कि जिस देश के पास जितना ज़्यादा विदेशी मुद्रा भंडार होता है, वह उतना ही ज़्यादा ताकतवर समझा जाता है। चीन अपनी इस ताकतवर वाली छवि को बनाए रखना चाहता है। यही वजह है कि इसके आंकड़ों में हेरफेर हो रही है। अब झोल शुरू होता है 2019 से। 2019 में चीन ने खाद्यान्नों की खरीद के लिए अपने फॉरेन रिजर्व से 500 बिलियन डॉलर का खर्च करा था। इसके अलावे अन्य गैर व्यापारिक गतिविधियों के लिए चीन ने 100 बिलियन डॉलर का खर्च निकाले थे। 2019 के आंकड़ों में कुल फॉरेन रिजर्व में घटना चाहिए था करीब 700 बिलियन डॉलर, जो कि विभिन्न खर्चे थे चीन के। लेकिन इस घटोतरी को कहीं देखा ही नहीं जा रहा है। अभी जो चीन की फॉरेन रिजर्व सबसे ज़्यादा है, उसमें सबसे बड़ा हाथ अमेरिका का भी है, क्योंकि अमेरिका के साथ व्यापार में वह काफ़ी मुनाफा कमाता था और उसकी वजह से हर साल उसके विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी होती थी। लेकिन अगर 2020 की बात करें तो एक तो वो आंकड़े नहीं घटाए गए हैं और दूसरा अमेरिका ने अपना व्यापार चीन के साथ काफ़ी सीमित कर दिया है, लेकिन फिर भी उसका प्रभाव नहीं पड़ता दिख रहा है चीन के आंकड़ों में। वैसे चीन का कहना है कि उसने ये जो पैसे खर्च किए हैं, ये पैसे अपने फॉरेन रिजर्व से नहीं किए हैं, बल्कि बैंक से किए हैं। लेकिन कुछ दिनों पहले चीन के बैंकों के दिवालिया होने के भी खबर आने लगे थे और सबसे बड़ा घोटाला होने के बाद चीन के सेंट्रल बैंक पे एक्शन भी हो गया था। इन सब के बावजूद क्या चीन की विदेशी मुद्रा भंडार वैसी रह सकती है? यह अब एक बड़ा प्रश्न हो गया है, जिसे एक्सपर्ट मानते हैं कि चीन आंकड़ों में खेल कर रहा है और यह खेल सिर्फ और सिर्फ दुनिया को डराने धमकाने के लिए कर रहा है। असल में चीन काफी बड़ी नुकसान से गुजर रहा है और उसका मुनाफा ऐसा नहीं है जो कि उसके फॉरेन रिजर्व को बचा के रख सके। असल में चीन की अर्थव्यवस्था डूबती हुई नाव के समान हो चुकी है। वहीं दूसरी तरफ भारत के राफेल ने आते ही धमाल मचा दिया है। पहले वाले राफेल का जब स्क्वाड्रन पहुंचा था, तब चीन ने सिर्फ उसे डिफेम करने के लिए, उसकी बुराइयां दिखलाने के लिए दुनिया के सामने कुछ से कुछ कहा था और यहाँ तक तुलना कर दी थी कि राफेल आए या कुछ भी आए, जे ट्वेंटी के सामने कुछ नहीं टिकने वाला है। लेकिन इस बार France से भारत जो राफेल आए हैं वो रास्ते में ही कारनामा करते हुए आए हैं और इस कारनामे का मतलब बहुत ही बड़ा है।
राफेल के कारनामे ने चीन के भ्रम को बुरी तरीके से तोड़ दिया है। 28 जुलाई को जो राफेल आए थे उसे बदनाम करने का कोई भी कसर चीन ने नहीं छोड़ा था। चीन ने तो यहाँ तक कह दिया था कि जे ट्वेंटी के सामने राफेल कुछ नहीं है, लेकिन आज चीन को समझ में नहीं आ रहा है कि वो अपने जे ट्वेंटी को लेकर कहाँ जाकर छिपे, क्योंकि राफेल ने अभी लड़ाई शुरू भी नहीं करी है और जीत के रास्ते दिखलाने शुरू कर दिए हैं। राफेल लड़ाकू विमानों ने जो कर दिखाया है वह चीन का कोई भी विमान करके नहीं दिखा सकता है। France से इस बार तीन राफेल उड़े और कहीं भी नहीं रुके, नॉन स्टॉप जर्नी करी और गुजरात के एयरबेस पर उतरे। इसका सीधा मतलब है कि बिना रुके 8140 किलोमीटर का सफर राफेल ने तय करा है, जो कि जे ट्वेंटी कभी भी नहीं कर सकता है। वैसे आपको बता दें, दुनिया के कोई भी लड़ाकू विमान इतनी दूरी एक बार में तय नहीं करती है, लेकिन राफेल ने पूरी दुनिया को चौंकाते हुए न सिर्फ इसे पूरा किया बल्कि सही सलामत अपनी जगह पर पहुंच भी गए। वैसे आपको बता दें, राफेल ने अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया है। चार मिशन को एक साथ अंजाम देने की क्षमता भारतीय राफेल ने दिखलाई है, वो भी बिना रुके और बिना कहीं उतरे। राफेल की इन्हीं क्षमताओं की वजह से कहा जाता है कि राफेल अगर एक उड़ान भरता है तो अपने चार मिशन को अंजाम दे सकता है। यानी कि भारत से अगर राफेल उड़ा तो चीन के अंदर अपने चार मिशन को अंजाम देकर वापस लौट सकता है और इस क्षमता को उसने दिखला दिया है। वहीं जे ट्वेंटी की बात करें तो जे ट्वेंटी को अपने मिशन को अंजाम देने के लिए या इतनी दूरी को तय करने के लिए कम से कम तीन स्टॉप लेने पड़ेंगे, तब वह इतनी दूरी तय कर पाएगा। चीन के लड़ाकू जहाजों में इतनी लंबी उड़ान भरने की क्षमता है ही नहीं। वैसे भी विशेषज्ञ यह मानते हैं कि जे ट्वेंटी कभी भी राफेल का मुकाबला नहीं कर पाएगा, चाहे चीन जितना भी कुछ कहे। एक तरफ जहां चीन फॉरेन रिजर्व में घपले को दिखा रहा है, तो वहीं उसके हथियार डुप्लीकेट हैं। ऐसे में अगर लड़ाई हुई तो चीन की हालत बुरी हो ही जाएगी। वैसे आपको क्या लगता है, राफेल के आने के बाद क्या चीन और पाकिस्तान पर फर्क पड़ा है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।